नमस्कार दोस्तों, भाइयों, प्यारे किसान साथियों, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से YouTube channel infotech farming leader पर। किसान साथियों, आज दिनांक है 22 अगस्त 2023, दिन हो चुका है ट्यूसडे मंगलवार का, समय हुआ है अभी हाल फिलहाल किसान साथियों दस बजकर चालीस मिनट। वीडियो आपको 11 बजे के लगभग देखने को मिलेगा या इससे जल्दी, थोड़ा सा पाँच मिनट या दस मिनट जल्दी। किसान साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी की। इंदौर की चौइत्रा मंडी आज चालू है, बाकी भारत की लगभग लगभग हर मंडी बंद है, कुछ मंडियां चालू है। किसान साथियों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी मंडी इंदौर की चौइत्रा मंडी में आलू प्याज लहसुन की आवक की और आज के ताज़ा भाव की। उसी के साथ किसान साथियों, हमने थंबनेल में क्या क्या ऐड किया है, प्याज पर गाज क्यों, ये भारत सरकार से मेरा प्रश्न है कि प्याज पर ही गाज क्यों। एक फिल्म या फिल्म इंडस्ट्रीज की बात करें, एक फिल्म की बात नहीं करेंगे हम। फिल्म इंडस्ट्रीज में अभी 10 दिन में 1000 करोड़ रुपए आम जनता ने दिए, फिल्म इंडस्ट्रीज को दिए, ठीक है। 1000 करोड़ रुपए टाकीज में जा जाकर पिक्चरें देखी, ठीक है, 1000 करोड़ सिर्फ 10 दिन में। जब ये 500 रुपये की और 700 रुपये की और ऐसी टाकीज भी जहाँ पे पाँच पाँच हज़ार के टिकट है साहब दिल्ली में और मुंबई में, तो ये वहाँ पे पैसा इतना दे देते हैं, लेकिन इन्हें पचास रुपये का अगर प्याज खाना हो तो वो महंगा लगेगा इन मीडिया वालों को, इन जनता को, भारत की तीस प्रतिशत जनता को। सत्तर प्रतिशत तो किसान है, साढ़े बहत्तर प्रतिशत तो ग्रामीण क्षेत्र की जनता है। तो ये जो कुछ संख्या में लोग हैं, इनको प्याज महंगा लग रहा है, टमाटर महंगा लग रहा है, मीडिया को प्याज, एबीपी न्यूज़ को प्याज महंगा लग रहा है, टमाटर महंगा लग रहा है, तो ये अफवाह फैलाई फैलाएंगे मीडिया वाले। और अफवाह फैलाने के कारण सरकार ने कदम उठाया, चालीस प्रतिशत एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी। उससे क्या होगा? उससे ये होगा कि देश का प्याज देश में रहेगा, बाहर एक्सपोर्ट नहीं हो पाएगा। अब क्यों नहीं हो पाएगा, इसका गणित मैं आपको बताऊंगा जब प्याज का इंदौर मंडी से अपन निपट जाते हैं पहले आवक से और भाव से, इसके बाद, ठीक है। और क्या चीज़ें एक्सपोर्ट हमने थंबनेल में डाली है, बांग्लादेश इंपोर्ट एक्सपोर्ट की भी जानकारी देंगे हम आपको कल की। चालीस प्रतिशत एक्सपोर्ट ड्यूटी का क्या है पूरा माजरा, सबसे सटीक रिपोर्ट भारत के सबसे पहले चैनल पर, हमारे चैनल पर आपको दी जा रही है। क्या है इसका पूरा माजरा, कोई नहीं समझ पा रहा है, मुझे पता है, मैं आपको समझाऊंगा। सबसे पहले बात करेंगे आवक की। इंदौर की चौइत्रा मंडी में अगर मैं आवक की बात करूं तो इंदौर की चौइत्रा मंडी में किसान साथियों प्याज की आमदनी है आज पचपन से साठ हज़ार कट्टे और इससे ऊपर है। और जो इतने प्याज लेके आ रहे हैं ये ज़्यादातर इसमें बड़े किसान हैं, ज़्यादातर बड़े किसान हैं जो छोटे किसानों को नहीं झेलते वो है, ठीक है। अब आती किसान साथियों बात लहसुन की, तो लहसुन की आमदनी साढ़े पाँच हज़ार कट्टे, आलू की आमदनी पाँच हज़ार कट्टे। आलू किसान साथियों चौदह रुपये बिक रहा है, एल आर हो, ज्योति हो या सोना चिप्स हो। यूपी का आलू है हमारा बारह रुपये तक जा रहा है, ज्योति का गुल्ला एक हज़ार रुपये तक, और जो छाटन छरी माल है वो तीन सौ रुपये से लगा के छः सौ रुपये तक। बात कर लेते हैं किसान साथियों प्याज की। प्याज कल जो माहौल था किसान साथियों वही सेम माहौल आज भी है, कोई नमी नहीं है, कोई मंदी नहीं है, कोई तेज़ी नहीं है, सेम भाव है। जो कल भाव था वही आज भाव है। पिछले दिनों के मुकाबले जो भाव चल रहा है वही भाव आज भी है। खादू पचास रुपये से लगा के सौ रुपये तक, गोल्टी हमारी दो सौ रुपये से लगा के हज़ार रुपये में हल्की क्वालिटी को हज़ार से लगा के अट्ठारह सौ रुपये में एक्सपोर्ट क्वालिटी गोल्टी जा रही है। दो चार दस बीस लोट अट्ठारह सौ से दो हज़ार रुपये तक भी जा रहे हैं गोल्टी के। गोल्टा प्याज की अगर बात करें तो चार सौ से हज़ार रुपये में हल्की क्वालिटी का गोल्टा, हज़ार से लगा के दो हज़ार रुपये तक एक्सपोर्ट क्वालिटी का गोल्टा। मीडियम प्याज हमारा एक हज़ार से पंद्रह सौ रुपये और मुक्कल प्याज पंद्रह सौ से अट्ठारह सौ रुपये। एक्स्ट्रा सुपर प्याज अट्ठारह सौ से लगा के बाईस सौ रुपये, एक्सपोर्ट क्वालिटी का सुपर प्याज बाईस सौ रुपये से लगा के चौबीस सौ रुपये। कल जो रेट था वही रेट किसान साथियों आज भी है, कोई डिफरेंस देखने को हमें नहीं मिला। अब हम बात करेंगे बांग्लादेश इंपोर्ट एक्सपोर्ट रिपोर्ट की, और उसके अंत में हम बात करेंगे इंपोर्ट एक्सपोर्ट सॉरी चालीस प्रतिशत एक्सपोर्ट ड्यूटी की। टोटल टुडे यानी कि कल 21 अगस्त 2023 को टोटल 211 गाड़ियों का एक्सपोर्ट हुआ है। घोषदांगा बॉर्डर से 87 सत्तासी ट्रक का एक्सपोर्ट हुआ है। मेहंदीपुर बॉर्डर से चौंसठ ट्रक, हिली बॉर्डर से 60 ट्रक का एक्सपोर्ट हुआ है। और टोटल जो हुआ है एक्सपोर्ट वो है 211 गाड़ियों का एक्सपोर्ट देखने को मिला है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं किसान साथियों घोषदांगा बॉर्डर की। तो घोषदांगा बॉर्डर से किसान साथियों इंटर हुई है सत्तासी गाड़ियां, बैलेंस में जीरो गाड़ियां रही है। बात कर लेते हैं किसान साथियों नासिक का जो प्याज है वो पचपन से सत्तावन टका प्रति केजी के हिसाब से गया है। सुपर जो गोल्टा गोल्टी है वो पचपन से साठ टका और जो गोल्टा है वो पचास से सत्तावन टका और गोल्टा गोल्टी जो है किसान साथियों वो पचपन से सॉरी पचास से छप्पन टका प्रति केजी के हिसाब से देखने को मिला है। एमपी के प्याज की बात कर लेते हैं तो एमपी का जो प्याज है किसान साथियों छियालीस से बावन टका तक देखने को मिला है। और रतलाम का जो प्याज जा रहा है एक्सपोर्ट हो रहा है वो चौपन से पचपन टका तक एक्सपोर्ट हो रहा है किसान साथियों। सोलापुर की अगर बात करें तो सोलापुर का किसान साथियों बावन से तिरपन टका प्रति केजी के हिसाब से प्याज का जो है एक्सपोर्ट बांग्लादेश में हो रहा है। एक्सपोर्ट जहां पर किसान साथियों एमपी का जो एक्सपोर्ट पिछले दिनों में पैंतीस से चालीस उनचालीस टका तक हो गया था, वही रेट बढ़कर किसान साथियों हमारा बांग्लादेश में अभी जो हो रहा है वो हो रहा है किसान साथियों पचास से बावन टका प्रति केजी के हिसाब से। अब पचास टका का मतलब सीधा सट ये मान के चलें आप कि पैंतालीस रुपये के समथिंग समथिंग में मान के चलें आप, पचास टका मीन्स पैंतालीस रुपये प्रति किलो के हिसाब से प्याज जा रहा है। अब हम आते हैं किसान साथियों चालीस प्रतिशत एक्सपोर्ट ड्यूटी क्या है। हाँ, और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, लास्ट में हमने Shajapur Mandi के लाइव वीडियो डाले हैं कल के, कल के वीडियो डाले हैं, ना कि आज के, ठीक है। 21 अगस्त के हमने कल के वीडियो आज डाले हैं शाजापुर मंडी के, जो देख लीजिएगा आप, अंत में देखने को मिलेंगे आपको। एक और खुशखबरी निकल कर आई है, अभी अभी रतलाम मंडी भी बंद कर दी गई है किसानों के द्वारा। चलिए अब हम बात कर लेते हैं किसान साथियों, 40% एक्सपोर्ट ड्यूटी का क्या है पूरा माजरा। अब इसको गौर से समझिएगा। और हाँ, इसके पहले एक निवेदन है, अगर आप मेरे ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप से, उस पर बहुत सारी जानकारियाँ मैं डेली डालता हूँ, क्योंकि इतनी जानकारियाँ मैं यूट्यूब पर नहीं डाल पाता हूँ जो उसमें डालता हूँ। तो अगर कोई व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना चाहता है या फिर मेरे से कोई जुड़ना चाहता है पर्सनली, तो आप नंबर लिख लीजिए और उस पर फ़ोन कोई नहीं, नहीं लगाए मुझे, मेरा निवेदन है आपसे, फ़ोन नहीं लगाएं, सिर्फ आप व्हाट्सएप पे हाई लिख के भेजें, मैं आपको ग्रुप में जोड़ लूँगा। नंबर लिखिए सात हज़ार दो सौ उनसाठ एक सौ सैंतालीस, seven triple zero two five nine one four seven. चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे पहले चालीस प्रतिशत एक्सपोर्ट ड्यूटी का क्या है पूरा माजरा। ये जो किसान साथियों चालीस प्रतिशत जो एक्सपोर्ट ड्यूटी है भारत सरकार ने जो लगाई है, ये ना तो हमारे किसानों पर लग रही है, ना हमारे व्यापारियों पर लग रही है, ये लग रही है विदेश के व्यापारियों पर, विदेश की सरकार पर। क्यों लग रही है? जिस देश को प्याज चाहिए वो हमारी चालीस प्रतिशत एक्सपोर्ट ड्यूटी सरकार को दे दे और हमारे जो प्याज का रेट है तीस रुपये, चालीस रुपये, पचास रुपये वो दे दे और आप प्याज ले लें। ये है सरकार की नीति, खुला बता रहा हूँ मैं आपको दिल से, और ये कोई बता ही नहीं पाएगा आपको, मेरे से पहले बता रहा हूँ मैं, बिल्कुल सत्यता है, आज तक किसी ने नहीं बताया होगा आपको। एक भी रुपया हमारे व्यापारियों का नहीं लग रहा है इसमें, पूरा का पूरा जो है विदेश का पैसा लगेगा। लेकिन आप मुझे बताएं कि चालीस परसेंट यानी एक लाख पे चालीस हज़ार रुपये सीधा सेट सरकार के खाते में क्यों डालेगा विदेश? कोई सा भी जो विदेश से हमसे प्याज लेगा, चाहे बांग्लादेश हो, कोलंबा हो, श्रीलंका हो, आ, कोई सा भी देश हो, मलेशिया हो, दुबई हो, चालीस परसेंट डायरेक्ट भारत सरकार के खाते में जाएंगे और साठ परसेंट जो है पैसा, वो पैसा किसानों के मतलब व्यापारियों के पास जाएगा। ले, लेकिन उसका मैं एक चीज़ और बता दूं आपको कि उसको महंगा कितना पड़ रहा है, विदेश जो भी खरीदेगा उसको प्याज फिर महंगा कितना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा महंगा पड़ जाएगा। तो इसलिए कोई विदेश हमारे से प्याज लेगा नहीं। और ये नीति है मोदी जी की, हमारा प्याज, हमारा जो प्याज है वो भारत के अंदर रहे ताकि महंगाई ना बढ़े, भारत का प्याज भारत में रहे, भारत, भारत का जो प्याज है विदेश में ज़्यादा ना जाए। एक्सपोर्ट ड्यूटी ज़्यादा बढ़ा दी गई है तो कोई खरीदेगा नहीं हमसे प्याज, सीधा फंडा है मोदी जी का। अब आप समझ गए होंगे कि चालीस प्रतिशत एक्सपोर्ट ड्यूटी का क्या है सीधा मामला। फिर से बता देता हूँ, चालीस प्रतिशत एक्सपोर्ट ड्यूटी जो है ये विदेश को देना है हमारी सरकार को। अगर विदेश को एक लाख रुपए अगर सरकार, हम एक लाख के किसी ने हमारे, हमारे देश से प्याज लिया तो उसमें से चालीस हज़ार रुपये तो सरकार के खाते में चले जाएंगे। ठीक, समझ गए आप, चालीस हज़ार रुपये। और इसको सीधे तरीके से मैं समझा सकता हूँ, लेकिन बहुत लंबा हो गया है वीडियो, तो आप थोड़ा दिमाग लगाइएगा और समझ लीजिएगा कि क्या है पूरा मामला, मैंने आपको बता दिया है। सरकार चाहती है कि देश का प्याज देश में रहे, विदेश में ज़्यादा प्याज ना जाए, जिसको ज़रूरत है वो महंगे दाम में भी प्याज हमारा ले सकता है। ये है सरकार की नीति, ठीक है। देश का प्याज देश में रहेगा तो महंगाई प्याज में नहीं बढ़ेगी। यही मीडिया का की भी चाल है, यही सरकार की भी चाल है। और अगर आपको ये ड्यूटी अगर हटाते हैं तो ही हमें प्याज का रेट अच्छा मिल पाएगा, अन्यथा हमें प्याज का रेट अच्छा नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? कि प्याज एक्सपोर्ट होगा नहीं तो प्याज की मांग होगी नहीं ज़्यादा, तो प्याज जो है भारत के अंदर तो बहुत प्याज है, सिर्फ भारत में ही प्याज खिलाओगे तो प्याज तो वही रह जाएगा बीस रुपये के अंदर अंदर पूरा। तो ये है पूरा का पूरा मामला किसान साथियों। आपको वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, लाइक की बिल्कुल नहीं कमी करना है आपको, मेरा निवेदन आपसे। और चैनल को सब्सक्राइब तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट करना है, भूल मत जाना चैनल सब्सक्राइब करना। इस वीडियो को कम से कम एक हज़ार लोगों को शेयर करना है और लाइक का टारगेट है दो हज़ार लाइक आने चाहिए इस वीडियो पे। मेरा आप सभी अन्नदाताओं से निवेदन है, वो मिनिमम एक हज़ार लोग सब्सक्राइब करना चाहिए इस चैनल, इस वीडियो के माध्यम से मुझे, ठीक है। और कमेंट तो हंड्रेड परसेंट करना है और चैनल को शेयर, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। आप सभी किसान भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय जवान जय किसान, जय हिंद जय भारत, वंदे मातरम, जय बलराम। Shajapur Mandi के कल के वीडियो डाले हैं मैंने, वो ज़रूर देखिएगा, लाइव वीडियो कल डालना भूल गया था।
अरे बाईस इक्यावन लिखो याकूब भाई। बाईस इक्यावन, बाईस बावन, बाईस पचपन, साठ, अरे तेईस सौ एक हो गए।
तेईस सौ एक वेदांत ट्रेडर्स शाजापुर।
बाईस पचपन, बाईस सौ साठ, बाईस साठ लिख दे इधर। अमर याकूब।
बाईस सौ साठ वेदांत ट्रेडर्स शाजापुर।
बाईस पंद्रह, बाईस बीस, बाईस तीस, बाईस इक्यावन, बाईस इक्यावन जफर भाई।
बाईस सौ इक्यावन वेदांत ट्रेडर्स शाजापुर।
सौ, साढ़े इक्कीस सौ, बाईस सौ, बाईस सौ एक, बाईस ग्यारह, बाईस सौ इक्यावन जफर भाई।
बाईस सौ इक्यावन वेदांत ट्रेडर्स शाजापुर।
बाईस पाँच, बाईस दस, बाईस पंद्रह, जल्दी बोलो।